नमस्कार दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं हिंदी शिक्षण विधियों के वह इंपॉर्टेंट 35 प्रश्न जो बार बार एग्जामों के अंदर पूछे जाते हैं दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर आप रीट की, सीटेट, यूपीटेट, mptet, htet या किसी भी राज्य की टेट भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक आप एक बार जरूर देख लें दोस्तों। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। अगर आप नए हैं, पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों, कौन सी विधि प्राचीन काल में भी प्रचलित रही? शब्द प्रधान विधि, भाषा मंत्र विधि, प्रश्नोत्तर विधि या मोंटेसरी विधि? सही जो आपका आंसर रहेगा यहां पे वो रहेगा ऑप्शन सी वाला दोस्तों। प्राचीन काल में भी इनमें इन विधियों में से जो प्रश्नोत्तर विधि है वो प्रचलित रही थी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, पंद्रह अगस्त का लेख बताकर छब्बीस जनवरी पर लिखवाना किस विधि से संबंधित है? बताया तो था पंद्रह अगस्त का और लिखवाया कौन सा है? छब्बीस जनवरी का। कौन सी विधि से संबंधित है? शब्द प्रधान विधि से, भाषा मंत्र विधि से, प्रश्नोत्तर विधि से या अनुकरण विधि से? ऑप्शन डी सही रहेगा दोस्तों। अगर कहा जाए कि आपको पंद्रह अगस्त पर लेख लिखना है, तैयारी करना और लिखवाया जाता है छब्बीस जनवरी पर, तो यहां पे अनुकरण विधि की पालना की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एक शिक्षक बालक को चित्र दिखाकर प्रश्न पूछकर कहानी को पढ़ा रहा है। यह शिक्षक रचना शिक्षण की किस विधि से पढ़ा रहा है? अनुकरण विधि, उद्बोधन विधि, भाषा लेख विधि या मोंटेसरी विधि? यहां पे दोस्तों, यहां पे आपको थोड़ा सा उद्बोधन विधि है दोस्तों। कौन सी विधि है? उद्बोधन विधि। तो दोस्तों पूछा क्या है कि एक शिक्षक है जो बालक को चित्र दिखाकर प्रश्न पूछकर कहानी को पढ़ा रहा है, मतलब वो उद्बोधन विधि से लिखा रहा है। ऑप्शन बी है जो आपका यहां पे सही रहेगा। रचना शिक्षण की किस विधि से पढ़ा रहा है? उद्बोधन विधि से। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है दोस्तों, अध्यापन करते समय एक शिक्षक को शिक्षण का संबंध निम्न में से किसके साथ करना चाहिए ताकि बच्चे सरलता पूर्वक सीख सके? दोस्तों कथा कहानियों के साथ, पशु पक्षियों के साथ, खेल खिलौनों के साथ या उपरोक्त सभी के साथ? उपरोक्त सभी के साथ। दोस्तों एक अध्यापक है जो शिक्षण का कार्य कर रहा है, उस समय उसको चाहे कथा कहानियों के साथ संबंध करना हो, पशु पक्षियों के साथ संबंध करें या खेल खिलौनों के साथ संबंध करें, इनके साथ अगर संबंध करेगा तो बच्चे हैं वो सरलता से सीख पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। शिक्षक का प्रथम उद्देश्य है कि भाषा शिक्षण का केंद्र हो। भाषा शिक्षण का केंद्र होना चाहिए दोस्तों।
बालक, अभिभावक, समाज या विद्यालय। भाषा शिक्षण का हमेशा केंद्र कौन होना चाहिए? कौन होना चाहिए दोस्तों? बालक होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कौन सी विधि प्रबोधन विधि से मिलती जुलती है? इनमें से कौन सी विधि है जो प्रबोधन विधि है उससे मिलती जुलती है दोस्तों? मंत्रणा विधि, उद्बोधन विधि, प्रवचन विधि या उपरोक्त सभी। सही जो आपका यहां पे रहेगा दोस्तों वो रहेगा ऑप्शन ए, प्रबोधन विधि से मिलती जुलती विधि है मंत्रणा विधि दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एक अध्यापक छात्रों को पुस्तकें प्रदान कर देता है और अपने आप में निबंध लिखने को कहता है और बीच बीच में वह उनको मार्गदर्शन प्रदान कर रहा है। किस विधि के अंतर्गत ऐसा कार्य किया जाता है दोस्तों? मंत्रणा विधि, उद्बोधन विधि, प्रवचन विधि या उपरोक्त सभी। मंत्रणा विधि के अंतर्गत छात्रों को पुस्तकें प्रदान करके उनको निबंध लिखने को कहते हैं और बीच बीच में अगर अध्यापक मार्गदर्शन करता है मतलब मंत्रणा विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। एक अध्यापक अपना व्याख्यान समाप्त कर विद्यार्थियों को रचना कार्य करने को कहता है, किस विधि के अंतर्गत आता है दोस्तों? ये अध्यापक है अपना व्याख्यान है वो खत्म कर देता है, खत्म करने के बाद उनको रचना करने के लिए कहता है, तो यहां पर कौन सी विधि है दोस्तों? कौन सी विधि है? मंत्रणा विधि, प्रवचन विधि, उद्बोधन विधि या कोई नहीं। व्याख्यान खत्म हो गया, व्याख्यान समाप्त हो गया है। व्याख्यान समाप्त होने के बाद उन्हें रचना कार्य, मतलब वो क्या कर रहे हैं दोस्तों, जो प्रवचन उन्होंने दिए थे उनका अनुकरण करके लिख रहे हैं। तो ऑप्शन बी आपका प्रवचन विधि यहां पे सही रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है दोस्तों, उद्बोधन, प्रबोधन और प्रश्नोत्तर आदि कई विधियों का मिश्रण रूप, मिश्रित रूप है या मिश्रण रूप है दोस्तों। रूपरेखा विधि, प्रश्नोत्तर विधि, प्रवचन विधि या उपरोक्त सभी। सही रहेगा एक नंबर ऑप्शन रूपरेखा विधि दोस्तों। ऑप्शन एक आपका यहां पे सही रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, सूत्र विधि के नाम से किस विधि को जाना जाता है? जो सूत्र विधि है उसके नाम से किस विधि को है वो जाना जाता है दोस्तों? उद्बोधन विधि को, प्रबोधन विधि को, प्रवचन विधि को या रूपरेखा विधि को? सूत्र विधि, सूत्र विधि के नाम से जाना जाता है आपके रूपरेखा विधि को दोस्तों। ऑप्शन आपका डी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, निम्न में से क्या भाषा सीखने में, भाषा भाषा शिक्षण में सीखने की एक विशेषता नहीं है? कौन सा नहीं है दोस्तों? देखते हैं। भाषा के ज्ञान में विकास करता है, जो भाषा है वो ज्ञान में विकास करता है, सही है, ये विशेषता है। भाषा शिक्षण हेतु सुलभ वातावरण तैयार करता है, ये भी सही है दोस्तों। और चौ तीसरा है भाषा शिक्षण के अंतर्गत सक्रिय रहता है, ये नहीं है दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे एक विशेषता नहीं है, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
जब बच्चा किसी सीखी हुई बात का प्रयोग करता है तो यह प्रक्रिया कहलाती है प्रेरणा, अधिगम, शिक्षण या अधिग्रहण। सही रहेगा डी ऑप्शन, अधिग्रहण। सीखी हुई बात का प्रयोग, अधिग्रहण किया उसने, फिर प्रयोग कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सीखने में संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत है, इसका प्रतिपादन किसने किया था? थोरनडाइक ने, स्किनर ने, पावलोव ने या कोहलर ने? किसने किया था मित्रों? पावलोव ने। ऑप्शन सी सही रहेगा यहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखना सीखने से पूर्व है, यहां पे पूर्व है दोस्तों, पूर्व है, इसको हटा दो। बालकों को चित्रकला सिखाना चाहिए क्योंकि अक्सर भी चित्र ही है, इस मत का समर्थन किया था महात्मा गांधी ने, अरविंद घोष ने, विवेकानंद ने या विनोबा भावे ने। सही ऑप्शन एक रहेगा। जब लिखना सीख रहे हैं उससे पूर्व बालकों को चित्रकला सिखानी चाहिए क्योंकि अक्सर भी चित्र होते हैं, इसका मत का समर्थन किया था महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। हर्बर्ट उपागम के पद कितने होते हैं दोस्तों? दोस्तों हिंदी की शिक्षण विधियों की हमारी क्लासें चल रही है, थ्योरी वहां पर पढ़ाई जा रही है, प्लेलिस्ट बनी हुई है हिंदी शिक्षण विधियां, तीन या चार क्लासें वहां पर हो चुकी है, एक बार जाइए और वहां पर क्लासें अटेंड कीजिए। इसी के साथ संस्कृत शिक्षण विधियां भी आपको करवाई जा रही है। अगर आपने भाषा के रूप में संस्कृत चुना है तो संस्कृत शिक्षण विधियों का कोर्स कंप्लीट हो चुका है, प्लेलिस्ट के अंदर वीडियो मिल जाएंगे, देख ले सभी साथी। यहां पे ऑप्शन भी आपका सही रहेगा, हर्बर्ट उपागम के पद पांच होते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। शिक्षण में इकाई का संप्रत्यय किसकी देन है? इकाई का संप्रत्यय किसकी देन है दोस्तों? मॉरिसन की। ऑप्शन सी आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषाई कौशल का लिखित अभिव्यक्त रूप है, जो भाषाई कौशल है उसका लिखित अभिव्यक्त रूप कौन सा है? सुनना, पढ़ना, उच्चारित या लिखना? लिख, लिखित यानी लिखित अभिव्यक्त लिखना ही है दोस्तों। डी ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। डे का उच्चारण स्थान है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, व्याकरण की दृष्टि से और शिक्षण विधि दोनों में आता है। डे का उच्चारण स्थान है दोस्तों, डे का उच्चारण स्थान कौन सी जगह है? मूर्धा। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पाठ्य पुस्तक का अध्ययनात्मक पक्ष है, पाठ्य पुस्तक का अध्ययनात्मक पक्ष होता है पुस्तक का आकार प्रकार, मुख पृष्ठ, जिल्द, प्राककथन। अध्ययनात्मक पक्ष प्राककथन होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बार के लिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। वैचारिक सामग्री है, इनमें से वैचारिक सामग्री कौन सी है? संरचना, मूल विषय वस्तु, शब्दावली या व्याकरणिक। ऑप्शन बी मूल विषय वस्तु वैचारिक सामग्री होती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है, सर्वे दृश्य साधन है।
सर्वे और दृश्य साधन इनमें से हैं चलचित्र, चित्र, चित्र विस्तारक, रेखा चित्र, ये तीनों है दोस्तों। देखिए चित्र दृश्य साधन है, चित्र विस्तारक दृश्य साधन है, रेखा चित्र दृश्य साधन है, चलचित्र ये सर्वे दृश्य साधन होता है दोस्तों। ऑप्शन एक सही रहेगा, ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नाटक का संबंध किस ज्ञानेंद्रिय से है? जो नाटक का संबंध है वो किससे है? मुंह से है, कान से है, कान व नाक आंख से है या आंख से है? सही रहेगा ऑप्शन सी आपका। नाटक का संबंध कान व आंख से, क्योंकि नाटक के अंदर आपको सुनाई भी देता है और दिखाई भी देता है, तो आंखों और कानों दोनों का प्रयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्र की समाप्ति पर प्रयुक्त मूल्यांकन है। सत्र की जैसे ही समाप्ति हो जाती है कौन सा मूल्यांकन लिया जाता है दोस्तों? नियोजनात्मक मूल्यांकन, निर्माणात्मक मूल्यांकन, निदानात्मक मूल्यांकन, संकलनात्मक मूल्यांकन। सत्र की समाप्ति पर जो मूल्यांकन लिया जाता है वो है आपका संकलनात्मक मूल्यांकन। डी ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ब्लूप्रिंट ढांचा तैयार करने में उपयोगी नहीं है। ब्लूप्रिंट अगर हम बना रहे हैं तो उसमें कौन सी चीज यहां से उपयोगी नहीं है दोस्तों? शिक्षक निर्मित सामग्री, शिक्षण के लक्ष्य, पाठ्य वस्तु के प्रकरण, प्रश्नों के प्रकार। ऑप्शन ए सही रहेगा। शिक्षक निर्मित जो सामग्री होती है वो ब्लूप्रिंट ढांचा में उपयोगी नहीं होती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। उपचारात्मक शिक्षण है सीखने संबंधी कठिनाइयों का ज्ञान प्राप्त करना, अध्यापन संबंधी कठिनाइयों को दूर करते हुए शिक्षण किया जाना, बालकों की वर्तनी संबंधी कठिनाइयों का पता लगाना, शिक्षक की विषय संबंधी कठिनाइयों का पता लगाना। बी ऑप्शन सही रहेगा। निदानात्मक उपचारात्मक जो हमारा शिक्षण होता है उसके बाद में उपचारात्मक शिक्षण किया जाता है। इसके अंदर जो सीखने के में कठिनाइयां आती है उनको दूर करते हुए, उनका समाधान करते हुए शिक्षण कार्य करवाया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, भाषा कौशल है शिक्षण कराना, अधिगम कराना, अनुदेशन करना या फिर दक्षता प्राप्त करना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और जो भाषा कौशल होते हैं वो दक्षता प्राप्त करना होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। प्रोजेक्ट विधि में शिक्षा प्रदान की जाती है सैद्धांतिक शिक्षा, जीवन उपयोगी शिक्षा, बेसिक शिक्षा या नैतिक शिक्षा। बात हो रही है प्रोजेक्ट विधि की। प्रोजेक्ट विधि के अंदर जीवन उपयोगी शिक्षा है वो प्रदान की जाती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। प्रस्तावना का मुख्य उद्देश्य है उद्देश्य कथन करना, प्रस्तुतिकरण करना, नवीन ज्ञान ग्रहण हेतु तत्पर रहना और सामान्यीकरण करना।
पूछा क्या है कि प्रस्तावना का मुख्य उद्देश्य नवीन ज्ञान ग्रहण करने हेतु तत्पर रहना दोस्तों। सी ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। मौखिक अभिव्यक्ति का आवश्यक गुण है। मौखिक अभिव्यक्ति का आवश्यक गुण है गतिशीलता, ग्राह्यता, प्रभाव उत्पादकता या उच्चारण की शुद्धता। मौखिक अभिव्यक्ति की बात हो रही है तो उच्चारण की शुद्धता, डी ऑप्शन आपका सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से संयुक्त व्यंजन है। संयुक्त व्यंजन कौन सा है इनमें से? श्र, ब, भ, स। बात हो रही है संयुक्त की तो श्र है। ऑप्शन ए आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस, मूल्यांकन का क्षेत्र परीक्षा से होता है सीमित, विस्तृत, समान या संकुचित। जो मूल्यांकन का क्षेत्र होता है वो परीक्षा से कैसा होता है दोस्तों? विस्तृत होता है। ऑप्शन बी है जो आपका यहां पे सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। उपलब्धि परीक्षण का उपयोग नहीं होता है किसमें? वर्गीकरण में, श्रेणी विभाजन में, शिक्षक की कठिनाइयों का निदान या शिक्षक शैक्षिक निर्देशन में। जो उपलब्धि परीक्षण होता है दोस्तों उसका प्रयोग या उसका उपयोग शिक्षक की कठिनाइयों का निदान करने में नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। चिकित्सात्मक अध्यापन को कहा जाता है निदान, उपचार, निदान व उपचार, उपलब्धि। चिकित्सात्मक जो अध्ययन होता है या अध्यापन कार्य होता है उसको निदान व उपचार कहा जाता है। एक शिक्षक चिकित्सक के अगर आप पास जाते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, तो वहां पर आपकी जो बीमारी है उसका पता लगाया जाता है, फिर उसका उपचार किया जाता है और निदान के अंदर आपकी कठिनाई का पता लगाया जाता है, समस्या का पता लगाया जाता है और उपचार के अंदर उसका उपचार या उस समस्या का हल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पाठ्य पुस्तक रचना के सोपान का क्रम है। पाठ्य पुस्तक रचना के सोपान का क्रम, तो यहां पे मैं सही ऑप्शन बता दूं दोस्तों, ऑप्शन ए रहेगा विशेष सामग्री का चयन, स्त्रीकरण और प्रस्तुतिकरण। ए ऑप्शन है जो सही रहेगा। और चलते हैं अंतिम क्वेश्चनों की ओर। बाकी वीडियो जो क्वेश्चन है और भी अच्छे जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनका वीडियो और लेकर आएंगे दोस्तों, जुड़े रहिए हमारे साथ आप। सर्वे दर्शे शिक्षा का तात्पर्य नहीं है, कौन सा नहीं है दोस्तों? देखते हैं। शिक्षा को अधिक रोचक बनाना ये तो है, शिक्षा का स्थायी बनाना ये भी है, शिक्षा को अधिक प्रभावकारी बनाना ये भी है, शिक्षा को नियो निष्प्रयोजन बनाना ये नहीं है दोस्तों। सर्वे दर्शे शिक्षा से तात्पर्य डी ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। तो एक बार सभी साथी है वो कमेंट करके बता दें कि ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे। जल्दी आपको नेक्स्ट वीडियो 35 क्वेश्चनों का और मिलेगा जिसमें बहुत ही जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपके सामने रखने का प्रयास किया जाएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।